आज मेरे किचन में बन रही है आलू परवल की सब्ज़ी। जी हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी होती है जिसे बनाना बहुत ही आसान है और आज मैं आप लोगों को इसे एक नए तरीके से बनाना सिखाऊंगी। आपके घर में अगर कोई परवल नहीं भी पसंद करता होगा तो इस सब्ज़ी को बनाने के बाद वो भी इसका दीवाना हो जाएगा। तो चलिए बिना किसी देर किए इस टेस्टी और आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, जितनी भी सब्जियां हैं आप उसे अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। तो यहाँ पर प्लेट में आप देख सकते हैं मैंने कुछ परवल लिए हैं, दो आलू, दो टमाटर और एक प्याज लिया है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले परवल और आलू को छील करके मैं काट लूँगी, उसके बाद इसे वॉश करके फिर हम इसका यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले परवल को किस तरह से काटना वो मैं बता रही हूँ। आप इस तरह से बीच से तीन जगह चीरा लगा लें और जो बचे हुए भाग है फ्रेंड्स, चाकू की सहायता से आप उसे इस तरह से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद आप इसे बीच से काट लीजिए, जैसा मैं आपको करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से आपको बीच से काट लेना है और इसे छोटा-छोटा आप इस तरह से काट लीजिए। तो ये कट चुका है फ्रेंड्स। अब हम आलू को छील लेते हैं पहले। तो आलू को भी छीलने के बाद फ्रेंड्स, जिस साइज़ में मैंने परवल को काटा है लगभग उसी साइज़ में मैं आलू को भी काट लूँगी। तो ये छिलका पूरा उतर चुका है, आप देख सकते हैं। तो आप बीच से काट लीजिए इसे जैसा मैं कर रही हूँ और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। तो परवल आलू को आप इसी तरह से काट लीजिए फ्रेंड्स, और प्याज के छिलके को भी उतार के पतला काट लीजिए और टमाटर को भी काट लीजिए। तो कढ़ाई गरम कर दी है और इसमें डाल दिया है मैंने सरसों का तेल। और तेल के गर्म होने के साथ मैं परवल और आलू को डाल रही हूँ फ्रेंड्स। और सारे परवल आलू को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया था और इसी तेल में फ्रेंड्स हमें इसे फ्राई करना है। और आपको करीब इसे मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इसी तरह से फ्राई कर लेना है, जब तक कि इसके ऊपर हल्का गोल्डन कलर ना आ जाए। तो फ्राई करने से फ्रेंड्स सब्जियों का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और आपने यहाँ देखा होगा कि मैंने बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं किया। 10 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब मैं परवल और आलू को कढ़ाई से निकाल ले रही हूँ और जो बचा हुआ तेल है उसी में हम ग्रेवी भी बनाएंगे। तो इस तरह से आप सब्जियों को निकाल लें कढ़ाई से और इसे प्लेट में रख लें। तो इसी तेल में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच ज़ीरा, और ज़ीरा के तड़कने के बाद मैं इसमें डालूँगी प्याज। अब प्याज को थोड़ा सा भून लूँगी मैं फ्रेंड्स। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें तीन से चार लाल मिर्च। आप इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आप चाहें तो सूखी लाल मिर्च होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। तो प्याज के थोड़ा सॉफ्ट हो जाने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें टमाटर। जो दो टमाटर हमने रखे थे फ्रेंड्स उसे मैंने इस तरह से काट लिया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें दो से तीन चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे मैं प्याज और टमाटर के साथ दो से तीन मिनट तक भून लूँगी। उसके बाद सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच Sabji Masala, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो सारे मसालों को आप इसी तरह से भून लीजिए फ्रेंड्स, जिस तरह मैं कर रही हूँ। मसालों के भुनने के बाद सीधे मैं डाल दूँगी इसमें परवल और आलू, जिसे हमने फ्राई करके रखा था फ्रेंड्स। तो इसे आप मसालों के साथ कम से कम पाँच मिनट के लिए भून लीजिए लो टू मीडियम फ्लेम पर।
तो इस तरह से मैंने इसे पाँच मिनट तक भून लिया है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी पानी, क्योंकि हम इसे ढक के पकाने वाले हैं फ्रेंड्स। तो उससे पहले मैं डाल रही हूँ नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं इसमें। तो नमक के साथ भी सारी चीज़ें मिल गई हैं। तो जैसा मैंने बोला फ्रेंड्स, हमें डालना है पानी। तो यहाँ पानी मैं डाल दे रही हूँ। तो इसे ढक करके फ्रेंड्स हमें कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेना है और बीच-बीच में आप कलछी भी चलाते रहें। तो इसे उबाल आने देते हैं फ्रेंड्स। यहाँ उबाल आ चुका है तो मैं ढक्कन ढक दे रही हूँ। तो इसे 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम लोग पका लेंगे। तो यहाँ 15 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, ढक्कन खोल के मैं देखती हूँ हमारे आलू परवल की सब्ज़ी कितनी अच्छी तरह से कुक हो चुकी है। तो इसे मैं चला लेती हूँ। तो इसे हाई फ्लेम पर मैं दो से तीन मिनट के लिए और भून लूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि मैं थोड़ी गाढ़ी ग्रेवी बना रही हूँ। अगर आप चाहें तो इस टाइम पे आप फ्लेम ऑफ कर सकते हैं। तो दो से तीन मिनट मैंने इसे और पका लिया है। लग रही है ना कितनी टेस्टी और यमी। तो ये डिश फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी डिश है। एक बार मेरे इस तरीके से आलू परवल की सब्ज़ी ज़रूर बना के देखें फ्रेंड्स, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आज की वीडियो अगर अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर लें फ्रेंड्स, ताकि आगे भी ऐसी यमी और डिलीशियस रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए bye and thank you for watching.